रेवाडी में आसा वर्कर्स की इन दिनों पाट साला ही चल रही हैं जिसमें आसा वर्कर्स को गैर संचारी रोगों के बारे में पढ़ाया जा रहा है और फिर टैस्ट भी लिया जा रहा है जिसके बाद आसा वर्कर्स अपने अपने छेत्र में जाकर विविन तरह के रोगों के बारों में महिलाओं को जागरू करेंगी रेवाडी के नाल अस्पताल में चल रही आसा वरकर्स की ट्रेनिंग एक महा चलेगी और पांच-पांच दिनों में समू बनाकर 810 आसा वरकर्स को ट्रेंड किया जा रहा है आसा वरकर्स को एक बुक के माधम से पढ़ाया जा रहा है कि उन्हें विबिन रोगों के बारे में महिलाओं को जागरुक कराना है डिस्टिक आसा वर्कर्स कोडिनेटर का कहना है कि गैर संचारी रोगों के बारे में आसा वर्कर्स को बताया जा रहा है जिसमें बीपी सुगर बच्चे दानी का कैंसर मूह और स्तन के कैंसर सहीत अन पांच पांच दिन का इनका बैच है पांच पांच दिन के हिसाब से चार गुरूप चल रहे हैं यहां पे 120 आशा पांच दिन में उसके बाद रेड़ मिने चलेगी और गहर संचारी रोग है जो एंसीडी की इनकी ट्रेनिंग चल रही है नोन कमिनकेबल डिजीज की उसमें ब आगे जाके ये फिल्ड में सर्वे करेंगी अपनी जो जनसंख्याइं की दी हुई है हजार की पॉप्लेशन पे उनका सर्वे करेंगी और उनको मतलब जो भी इनके बारे में ये विमारी कैसे फैलती है और इनके लिए कैसा आउदानिया करनी पड़ेंगी कैसे अपने आप